नमस्कार, आप देख रहे हैं Newstop India, मैं हूं जगतपाल। आज अनुमंडल हॉस्पिटल के उस वार्ड पे हम खड़े हैं जहां पर कोविड पेशेंट्स की पूरी तैयारी की गई है। आ, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो बेड लगी हुई है उस तरह का पेशेंट्स के लिए लगी हुई है जो कोविड पॉजिटिव पाए जाएंगे। सारी तैयारी की गई है। यहाँ पर ये देखिए सिलेंडर लगा हुआ है जो आ, यहाँ पर जो लो भी कोविड के लोग होंगे उनको ये गैस जो जो सिलेंडर है ऑक्सीजन का है वो दिया जाएगा। यहाँ पर अभी छः बेड जो है पूरी पूरी तरीके से तैयार है, बिल्कुल रेडी कंडीशन में है। और अभी और टोटल 40 बेड यहाँ पर लगने हैं। 40 बेड की सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। आपको मैं दिखाना चाहूँगा वो सामने से ये देखिए, ये जो है ना पाइप के माध्यम से ये पाइप है जहाँ से प्लांट लगी हुई है Bundu Hospital के कैंपस के अंदर में। ये सप्लाई यहाँ पर हो रहा है और यहाँ पर ये लगातार जो देख रहे हैं बुलबुला निकल रहा है, तो ये पूरी तरीके से तैयार कंडीशन में है। और जैसा कि डॉक्टर से बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि अगर किसी कारण से ये काम नहीं भी करेगा तो सिलेंडर भी ऑल्टरनेशन के लिए तैयार है और लोगों को किसी प्रकार की कमी नहीं होने दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये एक बहुत ही सकारात्मक खबर है लोगों के लिए कि यहाँ पर जो कोविड सेंटर को लेकर के पूरी तरह से जो हॉस्पिटल है तैयार है, आप देख सकते हैं। और इस तरह की तैयारियां पूरी तरीके से मुस्तैदी के साथ यहाँ पर की जा रही है। बहुत जल्द आपको 40 बेड का ये जो पूरी इक्विपमेंट के साथ यहाँ रेडी हो, होगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि बुंडू अनुमंडल की जो हॉस्पिटल है, इस हॉस्पिटल हॉस्पिटल हमेशा ही सवालों के घेरे में रहता है, लेकिन एक बहुत ही सकारात्मक कदम भी यहाँ पर उठाया जा रहा है। पिछले 11 तारीख को डीसी सर का आदेश के आधार पर यहाँ पर कोविड के लिए एक जो है ना यूनिट तैयार किया गया है और पूरी तरीके से यहाँ पे जो कोविड के संदर्भ में जो भी तैयारियाँ हैं वो तैयारियाँ पूरी की जा रही हैं। और पूरे Panchpargana के जो भी क्षेत्र के लोग हैं, कहीं ना कहीं जब वो यहाँ आएंगे तो उनको समुचित एक लाभ मिल पाएगा कोविड सेंटर के रूप में। तो आज हम यहाँ पे डॉक्टर प्रभारी विजय प्रसाद से बातचीत करेंगे कि क्या कुछ तैयारी कोविड सेंटर को लेकर के क्या कुछ तैयारी है।
जी, कोविड के लिए यहाँ डीसी साहब की तरफ से डिप्टेशन ऑर्डर निकाल दिया गया। उसमें अधिकतर हमारे ही स्टाफ हैं, कुछ सफाई कर्मचारी और कुछ एएनएम लोग ज्वाइन किए हैं यहाँ। और कुछ सामान वगैरह की कोविड को चलाने के लिए कुछ ज़रूरत पड़ेगी, उसकी डिमांड की गई है। उम्मीद है कि जल्दी ही हम लोगों को सिविल सर्जन साहब के यहाँ से मिल जाएगा और उसके बाद फुल फ्लेज्ड हमारा स्टार्ट हो जाएगा। वैसे अभी भी हम मरीज़ को भर्ती कर सकते हैं, इस स्थिति में है कि अगर कोई मरीज़ आए तो उसको हम भर्ती कर।
तो अभी तक जो मरीज हैं उनके लिए तैयारियां जो है, तो सिलेंडर, गैस सिलेंडर की व्यवस्था या और भी अन्य जो इक्विपमेंट्स है उसकी क्या तैयारी हॉस्पिटल की तरफ से?
जी, आ, सिलेंडर तो हमारे पास है ही, लेकिन उसके अलावा हमारे पास चूँकि पीएसए प्लांट यहाँ लगा हुआ है, तो पीएसए प्लांट हमारा वर्किंग कंडीशन में है। उसका एक ऑपरेटर अभी तक नहीं ज्वाइन किया है, जो कि हमको खबर दी गई है कि उसका हो गया है, लेकिन अभी तक हमारे पास वो काम करने के लिए नहीं पहुंचा है।
तो वो आ जाएगा तब, चूँकि पीएसए प्लांट तो 24 आवर चलाना होगा, पेशेंट जो एडमिट होंगे उनको तो 24 आवर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसे ही वो वो आ जाएगा, ऑपरेटर आ जाएगा, तो हम लोग इसको पीएसए प्लांट को चलाना स्टार्ट कर देंगे 24 आवर। अभी भी हम चला सकते हैं उसको।
अभी तक अभी तक आपके जो यहाँ जो आपका केबिन है, मैं यहाँ पे कितने बेड्स की व्यवस्था हो चुकी है?
यहाँ 40 बेड का यहाँ प्रोविज़न है, थोड़ा थोड़ा काम उसमें बाकी है जो कि हम लोग दो चार दिन के अंदर में उसको कंप्लीट कर लेंगे। सामान खाली हमको सीएस ऑफिस से मिल जाए, सिविल जिला से, जिला से जैसे ही सामान।
अभी तक आपके हिसाब से कितना और यूनिट और इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी जो अभी तक नहीं मिल पाया?
नहीं, 40 बेड में कितनी क्या ज़रूरत पड़ती है उसी के हिसाब से उनको हम मान के चल रहे हैं कि 40 बेड हमारा भर जाएगा। एक भगवान न करे ऐसा हो, लेकिन तैयारी उसी ढंग से कर रहे हैं कि 40 बेड में क्या कितना चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए उसकी मांग की गई है, सामान की आपूर्ति हो जाएगी।
एज ए प्रभारी और एक चिकित्सक होने के नाते आप जो भी पेशेंट या जो भी जनता है उनके सामने आप क्या अपील करना चाहेंगे?
अपील तो यही करना चाहेंगे कि कोरोना को कभी भी हल्के में नहीं लें। कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है वो पालन करना बहुत ज़रूरी है, जो कि अधिकतर लोग नहीं कर रहे हैं। जैसे मास्क, सैनिटाइज़र और दूरी, दो गज की दूरी जो जो कोविड का गाइडलाइन है उसको लोग पालन करें और इससे बचें तो बेहतर है। ऐसे ईश्वर की कृपा से अभी तक जितने भी लोग पॉजिटिव हैं उनको हॉस्पिटल आने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। सभी को होम आइसोलेशन में ही दवा देकर के अधिकतर लोग ठीक हो गए हैं। ईश्वर की कृपा रही तो ऐसा कोई गंभीर इस बार नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर हो जाता है तो हम लोग उसके लिए तैयार हैं।
ये थे हमारे बीच में डॉक्टर विजय प्रसाद जो प्रभारी हैं अनुमंडल हॉस्पिटल के, और इन्होंने अपने तरफ से आश्वस्त किया है कि पूरी फुल फ्लेज्ड में जो है हॉस्पिटल तैयार है। अभी तक जो शुरुआत है वो तैयारी हो चुकी है, चूँकि यहाँ पर ऑक्सीजन का प्लांट भी लग चुका है, वर्किंग कंडीशन में भी आ चुका है, और कहीं ना कहीं Panchpargana की जनता है उनको इस बात से उन्होंने आश्वस्त किया है कि आप बिल्कुल सुरक्षित रहें, घर पे ही रहें और कोशिश करें कि जो जो प्रोटोकॉल लगाया गया कोविड की तरफ से सरकार की ओर से उसको पालन करते हुए रहें, और अगर किसी प्रकार की ऐसी कोई संभावना पड़ती है तो ये पूरी टीम इनकी तैयार है। तमाम खबरों के साथ आप बने रहें Newstop India के साथ। Jagatpal, Newstop India, Bundu.